नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, तीन नींबू और दो लौंग भूल जाओगे जिंदगी में कंगाली का नाम। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। तीन पके हुए नींबू लेकर के एक को नीला, एक को काला तथा तीसरे को लाल रंग की स्याही से रंग देना है। अब तीनों नींबुओं पर एक साबुत लौंग गाड़ देना है। इसके बाद तीन मोतीचूर के लड्डू लेकर के तथा तीन लाल पीले फूल लेकर के एक रुमाल में बांध देना है। अब प्रभावित व्यक्ति के ऊपर से सात बार उबार करके बहते हुए जल में प्रवाहित कर दे। प्रवाहित करते समय आसपास कोई खड़ा ना हो, इस बात का ध्यान रखें। हमारी या हमारे परिवार के किसी भी सदस्य की ग्रह स्थिति थोड़ी सी भी अनुकूल होगी तो हमें निश्चय ही इन उपायों से भरपूर लाभ मिलेगा। आटे का दिया, एक नींबू, सात लाल मिर्च, सात लड्डू, दो बत्ती, दो लौंग, दो बड़ी इलायची, बड़ या केले के पत्ते पर ये सारी चीज़ें रख दें। रात्रि को 12 बजे सुनसान चौराहे पर जाकर के पत्ते को रख दें एवं प्रार्थना करें। जब घर से निकलते वक्त यह प्रार्थना आपको करना है, ध्यान रखें जो मैं बता रहा हूँ। हे दुर्भाग्य संकट विपत्ति, आप मेरे साथ चलें और पत्ते को रख दें। फिर प्रार्थना करें, मैं विदा हो रहा हूँ, आप मेरे साथ न आएँ, चारों रास्ते खुले हैं, आप कहीं भी जाएं। एक बार करने के बाद एक दो महीने देखें, उपाय लाभकारी है, श्रद्धा से करें। दुर्भाग्य कभी-कभी न चाहते हुए भी जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है दुर्भाग्य की वजह से। भाग्य बिल्कुल भी साथ नहीं देता, साथ ही दुर्भाग्य निरंतर पीछा करता रहता है। दुर्भाग्य से बचने के लिए या दुर्भाग्य नाश के लिए यह हम आपको एक अनुभूत या अद्भुत उपाय बता रहे हैं। इसे पूर्ण आस्था के साथ करने से दुर्भाग्य का नाश होकर के सौभाग्य में वृद्धि होती है। उपाय है सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले इस उपाय को करना है। एक रोटी लें, इस रोटी को अपने ऊपर से 31 बार उबार लें और प्रत्येक बार उबारते समय इस मंत्र का उच्चारण भी करें। ओम दुर्भाग्य नाशिनी दुं दुर्गाय नमः। बाद में यह रोटी कुत्ते को खिला दें अथवा बहते जल में बहा दें। यह अद्भुत प्रयोग है। इसके बाद आप देखेंगे कि किस्मत के दरवाजे आपके खुल गए हैं। पूर्ण आस्था से यह उपाय करने पर शीघ्र लाभ होता है। उड़द की दाल के चार बड़े शनिवार को प्रातः सिर से तीन बार एंटी क्लॉकवाइज यानी कि उल्टा घुमा करके कौवों को खिलाना है। जी हाँ, सात शनिवार को आप करें शनि कृपा पाने के लिए। शनिवार के दिन आठ नंबर का जूता लेदर का शनि का दान मांगने वाले को ओम सूर्यपुत्राय नमः आठ बार कह करके देना है। शनि कृपा प्राप्त करने के लिए 27 किलो गुलाब जामुन पर एक लौंग फूल वाली चुभोकर शनिवार को यमुना नदी में प्रवाहित कर देना है आपको। इससे आपकी सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी, सारी कठिनाइयां आपसे दूर भाग जाएंगी। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।